नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। Jharkhand में 60-40 नियोजन नीति के खिलाफ अभ्यर्थियों ने राज्यपाल और विधानसभा अध्यक्ष को सौंपा ज्ञापन। Jharkhand स्टेट यूनियन के कार्यकर्ताओं ने राज्य के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन और विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो से मुलाकात कर ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन सौंपने के बाद Jharkhand स्टेट यूनियन के प्रतिनिधिमंडल में शामिल लोगों ने राज्यपाल से नई नियोजन नीति को रद्द करने की मांग की है। बता दें, Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन द्वारा पिछले छः महीने से राज्य सरकार द्वारा लागू की गई नई नियोजन नीति के खिलाफ समय समय पर विरोध प्रदर्शन भी किया जा रहा है। इसी को लेकर गुरुवार को भी Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन का एक प्रतिनिधिमंडल अपनी मांगों को लेकर और 60-40 नियोजन नीति नई चलतों के समर्थन में बहत्तर विधायकों के समर्थन के साथ राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन और विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो के पास पहुंचे। विरोध करने वाले अभ्यर्थियों ने राज्यपाल को सारी जानकारी देकर ज्ञापन सौंपा है। साथ ही उन्होंने 60-40 नियोजन नीति को रद्द करने की मांग राज्यपाल से की है। ज्ञापन सौंपने के बाद प्रतिनिधिमंडल में शामिल लोगों को राज्यपाल की तरफ से आश्वासन दिया गया है कि राज्य के तृतीय और चतुर्थ श्रेणी की नियुक्ति विज्ञापन में Jharkhand निवासी नहीं होने की बात को गंभीरता से लिया जाएगा और राज्य के नियोजन नीति का गहन अध्ययन कर इसे लागू किया जाएगा। Jharkhand में सूखे की आशंका से मोटे अनाज की खेती की तैयारी। सावन के महीने में धनबाद बारिश के लिए तरस रहा है। कम बारिश होने के कारण धान के बिचड़ों में पीलापन भी आ रहा है। बारिश की स्थिति पर राज्य सरकार प्रतिदिन हर जिलों से रिपोर्ट ले रही है। राज्य सरकार ने भी सुखाड़ की आशंका के मद्देनजर वैकल्पिक फसलों मोटे अनाज की खेती की तैयारी शुरू कर दी है। किसानों को मोटे अनाज की खेती के लिए प्रेरित किया जा रहा है। बता दें, धनबाद जिला कृषि विभाग को सरकार ने मड़ुआ की खेती के लिए बीज उपलब्ध कराया है। धनबाद में तैंतालीस हजार हेक्टेयर में धान की खेती होती है। बारिश काफ़ी कम होने के कारण धान की खेती के लिए बिचड़ा तैयार करना भी मुश्किल हो रहा है। धनबाद में किसानों ने खेतों में बीज तो डाला है, लेकिन बारिश नहीं होने से उसमें पीलापन आ रहे हैं। 1932 हमारा मुद्दा था और रहेगा, हम हारे नहीं, Cm Hemant. Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि 1932 हमारा मुद्दा था और आगे भी रहेगा, हम हारे नहीं हैं, बल्कि लंबी छलांग के लिए थोड़ा पीछे आए हैं। राज्य में तेज गति से नियुक्ति प्रक्रिया चल रही है। राज्य हित व जनहित में सरकार कार्य योजना बना रही है, लेकिन विरोधी को यह रास नहीं आ रही। वे लोग कोर्ट कचहरी, झूठ फरेब और साजिश करने से बाज नहीं आ रहे। मुख्यमंत्री गुरुवार को बोकारो जिला अंतर्गत नवाडीह स्थित विनोद बिहारी स्टेडियम में आयोजित एक सभा को संबोधित करते हुए ये बातें कही है। इस मौके पर उन्होंने मॉडल डिग्री महाविद्यालय सहित 170 करोड़ की योजना का उद्घाटन एवं शिलान्यास किया। साथ ही छप्पन पॉइंट तीन छः करोड़ की परिसंपत्तियों का वितरण भी किया है।
बंगाल की खाड़ी में बन रहा चक्रवात, भारी बारिश का अलर्ट। बंगाल की खाड़ी में साइक्लोनिक सर्कुलेशन बन रहा है, इसका असर Jharkhand में भी पड़ने के संकेत है। इसी वजह से कई जगहों पर भारी वर्षा हो सकती है। मौसम विज्ञान विभाग के रांची स्थित मौसम केंद्र के मौसम वैज्ञानिक ने बताया है कि पश्चिमोत्तर बंगाल की खाड़ी में 16 जुलाई 2023 के आसपास एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन तेज हो सकता है। मौसम विभाग ने बताया है कि इस वक्त मानसून ट्रफ जैसलमेर, दिल्ली, लखनऊ, मुजफ्फरपुर, बालूघाट होते हुए अरुणाचल प्रदेश और असम से गुजर रहा है। Ranchi स्थित मौसम केंद्र ने Jharkhand राज्य के लिए मौसम की चेतावनी जारी करते हुए कहा है कि 16 जुलाई को राज्य के उत्तर पश्चिमी भागों में कहीं-कहीं भारी वर्षा होने की संभावना है। इतना ही नहीं, कुछ इलाकों में वज्रपात होने की आशंका भी जताई गई। मौसम केंद्र के मुताबिक Jharkhand में 13 जुलाई से 16 जुलाई तक वज्रपात और बादल गरजने के संकेत हैं। Ranchi की कंपनी एचईसी में बने लॉन्च पैड और क्रेन की मदद से होगी चंद्रयान तीन की लॉन्चिंग। चंद्रयान तीन के प्रक्षेपण और उसकी सफलता का सभी को इंतजार है। चंद्रयान तीन के प्रक्षेपण की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। शुक्रवार को 14 जुलाई को दोपहर दो बजकर पैंतीस मिनट पर इसका प्रक्षेपण होगा। इसके लिए कई कंपनियां ने विभिन्न कल पुर्जों और उपकरणों की आपूर्ति की है। किसी भी सैटेलाइट की लॉन्चिंग के जरूरत पैड और सैटेलाइट को संभालने वाले क्रेन का निर्माण Jharkhand की राजधानी Ranchi स्थित हेवी इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन में हुआ है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के लिए एचईसी ने इसे बनाया था। बता दें, सैटेलाइट को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में भी इसका इस्तेमाल होता है। कोयला के उत्पादन में इतिहास रचेगा भारत, धनबाद में बोले मंत्री प्रहलाद पटेल। ऐतिहासिक स्तर पर देश में कोयला का उत्पादन हो रहा है। इस साल देश में एक हज़ार मिलियन टन यानी एक बिलियन टन कोयले का उत्पादन होगा, यह कहना है बीसीसीएल के दौरे पर गुरुवार को धनबाद पहुंचे कोयला मंत्री प्रहलाद जोशी का। बता दें, पत्रकारों से बात करते हुए एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा है कि केंद्र सरकार हर महीने राज्य सरकार को रॉयल्टी देती है। कोकिंग कोल का उत्पादन बढ़ाने पर जोर दिया जा रहा है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री के निर्देश पर बीसीसीएल के दौरे पर आया हूं ताकि कोकिंग कोल उत्पादन बढ़ाने की दिशा में और तेजी से काम हो। झरिया में आग बुझाकर कोयले का उत्पादन शुरू किया गया है। कोयला नगर स्थित शहीद स्मारक के समीप कोयला मंत्री को सीआईएसएफ की ओर से गार्ड ऑफ ऑनर भी दिया गया। गुमला में नकली और एक्सपायरी धान बीज व कीटनाशक की बिक्री। खरीफ फसल की खेती के मौसम में गुमला में नकली और एक्सपायरी धान बीज एवं कीटनाशक बिक्री मामले में कृषि विभाग ने गुरुवार को कृषि क्रांति गुमला में छापा मारा। छापेमारी के दौरान कृषि क्रांति से कई कंपनियों के एक्सपायरी धान बीज और कीटनाशक बरामद किया गया।
बता दें कि सदर प्रखंड अंतर्गत वृंदा एवं सीलाफारी गांव के किसानों ने अपने खेतों में कृषि क्रांति से धान बीज की खरीदारी की थी। खरीदारी के बाद किसानों ने बिचड़ा तैयार करने के लिए अपने खेतों में धान बीज को बोया, लेकिन उस बीज से अंकुरण नहीं हुआ। किसानों ने इसकी शिकायत कृषि कार्यालय में की। किसानों द्वारा किए गए शिकायत के आलोक में कृषि विभाग ने टीम बनाकर कृषि क्रांति में छापा मारा। पूर्ववर्ती सरकार की लंबित योजनाओं को पूरा करने को लेकर रघुवर दास ने Cm Hemant को लिखा पत्र। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने अपने मुख्यमंत्रित्व काल में स्वीकृत जनहित की योजनाओं को जल्द पूरा करने के लिए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पत्र लिखा है। पत्र की प्रतिलिपि मुख्य सचिव को भी भेजी है। श्री दास ने हेमंत सरकार पर उनके मुख्यमंत्रित्व काल की योजनाओं को नज़रअंदाज करने पर अफसोस प्रकट करते हुए लिखा है कि सरकारें आती जाती है, लेकिन राज्य में विकास की गाड़ी अनवरत चलती रहती है। यही विकास धर्म है, इसी में जनहित है। Cm Hemant सोरेन को लिखे पत्र में पूर्व सीएम रघुवर दास ने जिक्र किया है कि उनके मुख्यमंत्रित्व काल में शिक्षा, स्वास्थ्य, बिजली, पानी, सड़क जैसी बुनियादी सुविधाओं को बेहतर करने के लिए कई योजनाओं को धरातल पर लाने की हर संभव कोशिश की गई। सरायकेला के गम्हरिया अमीन दस हजार घूस लेते गिरफ्तार। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो प्रमंडलीय कार्यालय सोनारी की टीम ने गम्हरिया अंचल कार्यालय में पदस्थापित अमीन राजकिशोर भगत को दस हजार रुपये घूस लेते रंगे हाथ गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार करने के बाद उसे एसीबी थाना सोनारी लेकर आई, जहां अमीन से पूछताछ की जा रही है। इस संबंध में गम्हरिया के रहने वाले मनोज कुमार सिंह ने इसकी शिकायत एसीबी को किया था। बाबूलाल मरांडी कल संभालेंगे भाजपा प्रदेश अध्यक्ष का पदभार। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी 15 जुलाई को हरमू रोड स्थित कार्निवल बैंकेट हॉल में आयोजित होने वाले स्नेह मिलन समारोह में भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष का विधिवत पदभार ग्रहण करेंगे। निवर्तमान प्रदेश अध्यक्ष सह राज्यसभा सदस्य दीपक प्रकाश उन्हें पदभार ग्रहण कराएंगे। बता दें, इस अवसर पर प्रदेश प्रभारी डॉक्टर लक्ष्मीकांत वाजपेयी, केंद्रीय मंत्री तथा अलावा पार्टी के तमाम प्रदेश स्तरीय बड़े नेता भी उपस्थित रहेंगे। Jharkhand में जोनल कमांडर समेत दो नक्सलियों का आत्मसमर्पण। Jharkhand के दो बड़े नक्सलियों ने पुलिस के समक्ष आत्मसमर्पण कर दिया है। इसमें 16 लाख का इनामी भाकपा माओवादी जोनल कमांडर नीरज सिंह खेरवार उर्फ संजय खेरवार और 6 लाख का इनामी नक्सली कमांडर खुद्दी मुंडा शामिल हैं। बता दें, नीरज सिंह खेरवार ने Jharkhand पुलिस के स्पेशल टीम के समक्ष लोहरदगा और लातेहार की सीमा पर स्थित जंगल में आत्मसमर्पण किया है। उस पर Jharkhand पुलिस ने जिंदा या मुर्दा 10 लाख रुपए का इनाम घोषित कर रखा था। वहीं एनआईए भी नीरज की तलाश कर रही थी। 4 लाख रुपए के इनाम की घोषणा कर रखी थी। खेरवार के आत्मसमर्पण को पुलिस बड़ी सफलता मान रही है और उससे Ranchi में रहकर पूछताछ की जा रही है।
डुमरी में बजने लगा चुनावी डंका, Cm Hemant हुए एक्टिव। डुमरी उपचुनाव को लेकर क्षेत्र में डंका बजने लगा है। बड़े बड़े नेताओं के ताबड़तोड़ दौरे होने लगे हैं। Cm Hemant सोरेन खुद भी एक्टिव हो गए, क्योंकि यह उपचुनाव जीतना उनके लिए प्रतिष्ठा का विषय है। बता दें, डुमरी विधानसभा सीट के लिए उपचुनाव की घोषणा से पहले ही चुनावी डंका बजने लगा है। सियासी पारा चढ़ने लगा है। विपक्ष की बढ़ी गतिविधि के बीच झामुमो के कार्यकारी अध्यक्ष सह मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने भी चुनावी जंग का आगाज कर दिया है। इस उपचुनाव में सीधे तौर पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और भाजपा के नव मनोनीत प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी की प्रतिष्ठा दांव पर लगी हुई है। डुमरी का चुनावी माहौल इमोशन और करप्शन शब्द के इर्द गिर्द घूम रहा है। यूसीसी पर मंतव्य देने की अवधि बढ़ाने की मांग। समान नागरिक संहिता पर केंद्रीय विधि आयोग ने देश की जनता और सामाजिक धार्मिक संगठनों से 30 दिनों के अंदर अपना पक्ष या मंतव्य देने को कहा था। इसकी मियाद 14 जुलाई को समाप्त हो रहा है। Jharkhand कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष शहजाद अनवर ने विधि आयोग को पत्र लिखकर मंतव्य देने की अवधि को तीन महीने और बढ़ाने की मांग की है। बता दें, कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष शहजाद अनवर ने अपने पत्र में लिखा है कि जागरूकता और जानकारी की कमी की वजह से करीब 135 करोड़ की आबादी वाले देश में 45 से 50 लाख लोगों या संस्थाओं ने ही अपना मंतव्य भेजा है। Jharkhand में पेड़ लगाने पर पाँच यूनिट फ्री बिजली की कब होगी शुरुआत? पेड़ लगाने पर पाँच यूनिट फ्री बिजली देने की Cm Hemant सोरेन की घोषणा विभागीय उलझन में फंस गई है। घोषणा के तकरीबन एक साल होने को है, लेकिन यह धरातल पर अब तक कब उतरेगी इसकी कोई पुख्ता जानकारी किसी के पास नहीं है। बता दें, शहरी क्षेत्र को हरा भरा रखने के उद्देश्य से पेड़ लगाने पर प्रति पेड़ पाँच यूनिट फ्री बिजली हवा हवाई साबित हो रहा है। हालात यह है कि 22 जुलाई 2022 को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के द्वारा तिहत्तरवें वन महोत्सव के मौके पर की गई यह घोषणा अब तक जमीन पर नहीं उतर पाया। घोषणा के अनुरूप शहरी क्षेत्र के लोगों को अपने कैंपस में पेड़ लगाने पर सरकार से प्रति पेड़ पाँच यूनिट फ्री बिजली मिलती है। Jharkhand में गंगा किनारे बसे अठहत्तर गांवों में जैविक तरीके से होगी खेती। Jharkhand के साहेबगंज जिले के अठहत्तर गांवों में जैविक तरीके से खेती की जाएगी। जैविक खाद के लिए कंपोजिट प्रोडक्शन यूनिट शुरू करने की तैयारी चल रही है। जिला प्रशासन ने इसके लिए नीति आयोग को एक पॉइंट चार छः करोड़ रुपए की योजना बनाकर प्रस्ताव भेजा था। नीति आयोग से स्वीकृति मिलते ही जिला प्रशासन इस दिशा में काम शुरू कर देगा। इस योजना का उद्देश्य गंगा नदी के पानी में बढ़ते प्रदूषण को रोकना है। बता दें, गंगा नदी के किनारे दियारा क्षेत्र में बड़े पैमाने पर खेती कार्य होता है। किसान अधिक मुनाफा के चक्कर में रासायनिक खाद का उपयोग करते हैं।
गौ सेवा आयोग के अध्यक्ष ने किया गौशाला का निरीक्षण। Jharkhand गौ सेवा आयोग के अध्यक्ष राजीव रंजन प्रसाद ने आयोग के अधिकारियों के साथ हरमू स्थित गौशाला का निरीक्षण किया। इस दौरान गौ सेवा आयोग के अध्यक्ष गौशाला की समस्याओं से रूबरू भी हुए। रांची गौशाला न्यास से जुड़े लोगों ने अध्यक्ष को बताया कि रांची नगर निगम से पास होने के बावजूद भी अभी तक गाय जहां रखी जाती है वहां का शेड बदला नहीं गया। इस बारे में अध्यक्ष ने कहा है कि रांची नगर निगम से हरमू गौशाला के सड़ चुके शेड को बदलने की योजना स्वीकृति होने के बावजूद अभी तक शेड बदला नहीं गया है। जल्द ही वह रांची नगर निगम के अधिकारियों से बात करेंगे कि आखिर योजना स्वीकृति होने के बाद भी सड़ चुके शेड को बदला क्यों नहीं गया। अनुबंध कर्मियों को नियमित करने में जुटी Hemant सरकार। राज्य सरकार के विभिन्न विभागों में अनुबंध पर कार्यरत कर्मियों को नियमित करने की तैयारी शुरू हो गई है। सरकार के द्वारा पिछले दिनों सभी विभागों में 10 वर्ष से अधिक अवधि से कार्यरत कर्मियों की सूची तैयार की गई थी, जिसमें सर्वाधिक होमगार्ड जवानों की संख्या है। जानकारी के मुताबिक जिला से लेकर प्रदेश स्तर तक में करीब दो लाख अट्ठाईस हजार कर्मी अनुबंध पर हैं। अनुबंध पर काम करने वालों की संख्या स्वास्थ्य और ग्रामीण विकास विभाग में सर्वाधिक है। बता दें, सुप्रीम कोर्ट के गाइडलाइन के अनुरूप इस कर्मचारियों को नियमित करना सरकार के लिए किसी चुनौती से कम नहीं है। हालांकि राज्य सरकार के विभागों में रिक्तियां हैं। ऐसे में सरकार पूरी तरह मंथन करने के बाद इस पर निर्णय लेने के मूड में है। हाई कोर्ट ने रतन हाइट मामले में सुनाया फैसला। रांची के मोराबादी स्थित रतन हाइट्स रेसिडेंशियल सोसाइटी की याचिका पर Jharkhand हाई कोर्ट ने अपना फैसला सुनाया है। हाई कोर्ट ने नगर आयुक्त द्वारा जारी नक्शे को रद्द करते हुए न्यायाधिकरण के फैसले को पलट दिया। वहीं कोर्ट ने एक महीने में गड्ढा भरने और जमीन को हैंड ओवर करने का निर्देश दिया है। साथ ही बिल्डर वी के एस रियलिटी को कई निर्देश देते हुए निर्माण कार्य के दौरान बनाए गए बाउंड्री को भी तोड़ने का आदेश दिया गया। बता दें, हाई कोर्ट के न्यायाधीश राजेश शंकर की अदालत में मामले की सुनवाई हुई। रतन हाइट सोसाइटी वाले ने छः साल पहले पूरे मामले पर याचिका दाखिल की थी। हमसकल की मौत का लाभ उठाकर 11 साल से बच रहा था खुदी मुंडा। भाकपा माओवादी के हार्डकोर नक्सली सब जोनल कमांडर खुदी मुंडा के सरेंडर करने से पुलिस ने राहत भरी सांस ली है। वहीं सरेंडर करने के बाद खुदी की जान भी बच गई, नहीं तो पुलिस खुदी को मुठभेड़ में मार गिराने के लिए खोज रही थी। बता दें, सरेंडर करने के बाद खुद्दी से पुलिस पूछताछ की है। खुद्दी की निशानदेही पर गुरुवार को कई ठिकानों पर छापेमारी भी किया गया। हथियार भी बरामद होने की सूचना है। बता दें कि एक हमशक्ल की मौत का फायदा उठाकर 11 वर्षों से नक्सली खुद्दी मुंडा पुलिस से छिपता फिर रहा था, लेकिन जब खुद्दी के पुनः सक्रिय होने के बाद जब पुलिस उसके पीछे पड़ी तो मारे जाने के डर से खुद्दी ने सरेंडर कर दिया है।
मानसून को लेकर लोहरदगा के किसान चिंतित। लोहरदगा जिले में मानसून इस वर्ष भी किसानों को धोखा दे रहा है। मौसम की बेरुखी से अब किसानों की चिंता बढ़ने लगी है। दिनों दिन समय के साथ किसानों की चिंता फसल को बचाने पर लगी हुई है। बता दें, धान रोपनी तो दूर, खेतों में बीड़ा या पौधा या बीज को भी बचाने में किसानों को मकसद करनी पड़ रही है। किसान महंगे बीज लेकर खेतों में छूट चुके, जिसमें धान, मड़ुआ, फूलगोभी, टमाटर, बंधा गोभी, बैगन सहित अन्य सब्जी फसलों की पौधा बनाने के लिए बीज का छिट्टा कर चुके हैं। मानसून की बेरुखी से पानी की कमी के कारण छीटा गया बीज से अंकुरण नहीं निकल रहा। किसान टूलू पंप के माध्यम से या टीना में पानी भरकर बीड़ा में छोड़ रहे हैं। एकादशी पर फौजदारी बाबा की नगरी में पैंतालीस हजार ने किया जलाभिषेक। राजकीय श्रावणी मेला महोत्सव 2023 के दसवें दिन श्रावण मास कृष्ण पक्ष एकादशी तिथि गुरुवार 13 जुलाई 2023 को dumka स्थित बाबा फौजदारी नाथ के दरबार में शिव भक्तों की भीड़ लगी रही। बता दें, दो बजे रात से ही मंदिर प्रांगण, शिवगंगा घाट, मेला परिसर कांवरियों से पटा रहा। सरकारी पूजा के बाद सुबह तीन बजे से कतारबद्ध कांवरियों ने गर्भगृह में जलार्पण शुरू किया। वहीं मंदिर प्रबंधन के अनुसार पैंतालीस हजार कांवरियों ने बाबा फौजदारी नाथ पर जलार्पण कर मंगल कामना की है। बासुकीनाथ मंदिर परिसर बाबा के जयकारों से गूंजता रहा। नाबालिग से दुष्कर्म कर हत्या मामले में संजय उरांव को उम्र कैद। Jharkhand के Ranchi में पॉक्सो मामले में विशेष न्यायाधीश आशिक इकबाल की अदालत ने नाबालिग छात्रा को जबरन उसके घर से ले जाकर दुष्कर्म करने के बाद उसकी हत्या करने में दोषी करार अभियुक्त संजय उरांव को आजीवन कारावास की सजा सुनाई है। बता दें, इसके साथ ही रातू थाना क्षेत्र के पाली अखाड़ा टोली निवासी अभियुक्त पर पच्चीस हजार रुपये का जुर्माना भी लगाया गया। अदालत ने संजय को 6 जुलाई को दोषी ठहराया था। घटना को लेकर छात्रा की मां ने रातू थाना में 11 अप्रैल 2018 को अज्ञात के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कराई थी। जांच के दौरान पुलिस ने अभियुक्त संजय उरांव को 18 अप्रैल 2018 को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया। तभी से वह जेल में है। कोयला मंत्री ने कहा, ऐसी योजना तैयार करें कि कंपनी के प्रति लोगों का विश्वास बढ़े। Jharkhand में ऐसी योजना तैयार करें कि लोगों का कंपनी पर विश्वास बढ़े। जमीन सहित कई समस्याएं हैं जिस पर गंभीरता से मंथन करने की जरूरत है। जमीन अधिग्रहण व पुनर्वास को लेकर जनहित में प्लान तैयार करें ताकि कंपनी को काम करने में किसी तरह की परेशानी न हो। ये बातें कोयला मंत्री प्रहलाद जोशी ने गुरुवार को कोयला भवन में बीसीसीएल अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक करते हुए कही।
गोड्डा सदर अस्पताल से कैदी फरार। उड़ीसा के गोड्डा जिले में सदर अस्पताल के कैदी वार्ड से एक हत्यारोपित बंदी विनोद पहाड़िया गुरुवार की देर शाम फरार हो गया है। बताया जाता है कि सुंदर पहाड़ी थाना क्षेत्र से बीते 14 जून को हत्यारोपित विनोद पहाड़िया को गिरफ्तार किया गया था। उसकी हालात खराब थी। बेहतर इलाज के लिए उसे Ranchi के रिम्स में भेजा गया था। वहां से वापस गोड्डा आने के बाद उसे सदर अस्पताल के कैदी वार्ड में रखा गया था। गुरुवार की देर शाम मौके देख विनोद पहाड़िया सदर अस्पताल से फरार हो गया। फरार होते ही पुलिस महकमा हरकत में आया और विभिन्न स्थानों पर जांच की कार्रवाई शुरू कर दी। कैदी का कोई पता नहीं है। पलामू में केवाईसी कराने के नाम पर 21 लाख की ठगी। पलामू के हुसैनाबाद थाना क्षेत्र के चिरैया खाड़ गांव निवासी व वर्तमान में जिला मुख्यालय मेदिनीनगर के सुदना निवासी रामसुंदर सिंह से साइबर अपराधियों ने लगभग 21 लाख रुपए उड़ा लिए। इस संबंध में सिंह ने मेदिनीनगर साइबर थाना में लिखित शिकायत दर्ज कराई है। उसमें उन्होंने लिखा है कि 5 जुलाई को उनके मोबाइल पर फोन आया। कॉल करने वाले शख्स ने अपना नाम मधुसूदन बताया। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.